यह चुवा था यह चुवे की लाश है गयद एक प्रॉब्लम हो गई है यह जो जिसके वज़े से अपना इंजन सीज़ हो सकता है ठीक है आगे वाल अटायर जाहां में इसका अगे वेलकम बैक करी चैनल अभी वाथ तो भाई आज वहली वीडियो में पहले में बता रहा था कि अपने को पल्सर को रिश्टोर करना है तो आज वो दिन है जब अपन पल्सर को रिश्टोर करेंगे और यह अपनी बाइक खड़ी हुई है पहले तुम्हें कंडीशन दिख तो भाई यह कंडीशन देख लिए अपने बाइक के अब इसके बारे में आपका एक्स्प्लेन करतों कि हमें करना क्या क्या बाइक के अंदर वैसे तो पूरा ही काम करना लेकिन पहले नंबर पर तो भाई अपने को इंजन चेक करवाना है जो आपको ओयल स्पिल दिख रहा है ना मुझे लग रहा है कि भाई यह ना इंजन के अंदर से आ रहे जिसके वज़े से अपना इंजन सीज़ हो सकता है ठीक है तो यह सील शायद कट चुकी है तो इसको में दिक्कत हो जाएगी अपने को क्योंकि कहने को तो सिर्फ एक एक सील चेंज होती है बट उस सील को चेंज करने के लिए आपको यह पूरा पैनल उतारना पड़ता है जिसकी वज़े से मैगनिट वारा सब कुछ एक्सपोज हो जाती है तो पहले नंबर पर मैकैनिक के पास ल और दिख़ए है जितनी भी जितनी भी रस्तों रखिये इसके अंदर भाई इसको अपन रेगमार से घिज़े जाएंगे पहले ठीक है उसको पेंट मेंट करके शभी करेंगे यह सब काम मैं खुदी करूंगा अगला सबसे में बात इसकी जो बॉड़ी लाइन है पूरी वह मैं खुदी ठीक करूँगा क्योंकि जो स्क्रैचिस हैं वो मैं ठीक करूँगा और जितने भी मेरा टूट गया था मेरे पास रखा हुआ उपर को मेरा इसका दूबारा लगाएंगे ठीक करके इस सड़ा जाते हैं तो इस सड़ का काम है भाई ये देखो इसका स्विंगाम है ये बीच में से क्रैक कर चुका है ठीक है और ये रस्ट की वज़े से क्रैक हुआ है अब देखो जिनको नॉलेज निया ना बैक्स की उनको लेगेगा कि ये तो तूट चुका बट ऐसा नहीं है ये उपर वाली पत्ती है जो हल्की होते हैं हमकी जो नीचे वाली बेस होती ह हुलेक है थे जाधे इंपोर्टेंट होती है तो वह चीज़ है जो जुड़ी हूए ठीक है तो मैं क्या करने वाला हूँ इसके नदर मैं फीनक कराओंगा अब वैल्डिंग शायद ये कहल की को तुमद मैं इसके वैल्डिंक कराऊंगा देख लिए अपने मेन वाली नीचे है ना वो बिल्कुल ठीक है पेंट करने के बाद सही हो जाएगी रस्ठाट आने के बाद उपर वाली हम ठीक कर देंगे बैल्डिंग से बाकी एक इशू मिर को आ रहा है कि इसका अगला ये पिछला वीलना जहां मो रहा है ठीक है तो मुझे वो लूस करवाना पड़ेगा क्योंकि आवाज आ रही है और ये बाइक बहुत सारा टाइट चल रही है तो वो एक चीज है वो दिखना पड़ेगा ये वाला तो फ्री एटायर आगे वाला देख तो कि रमजा आगे वाला टाइर जांग है इसका अभी हम पहले चलाथे सका उइल ज़स करा लेते हैं और इसका टायर नोश करवा लेते हैं और यह जो फिल्टर काम है वो ठीक कर वाले थे क्योंकि यह मेकैनिक से करवाने ही ज्यादा से रहेगा इसका कर दो ओएल चेंज तेगा है आगे वला टायर अटक रखा जाम और गए जाम और गए वो देख लो एक वारी और और जेंज कर दो इसको कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि यह तो बहुत ज्याद ही टाइट चल रहा है कि मतलब ऐसा और था कि गाड़ी अगर क्लच डबा लेता था ना अपने आप ही रुख जाती ही सोड़ा ले जागे जब बारिश आई ना पीच में उसके बाद सोगा है इस बाद सोगा है इस प्रोब्लम बता दी विया को और उनोंने काया कि असेम्बली साफ तरनी पड़ेगी आगे वाली ब्रेक की को क्योंकि बहुत ज़दा टाइट हो रखी है पीछ वाली चेक कर लिया है बोत लूज ए आगे वाली अब में तरनी पड़ेगी और ओयल चेंज करा लेते हैं और इसका जो ओयल का बता रहे है ना जो मैंने आपको इंजन के उपर दिखाया था तो वो स्प्रॉकेट के उपर से आ रहा है उसके लिए खर्चा बच बच गया है तो वह चीज वहां से आ रही है तो उ बाकी इसका उयल चेंज करा रहे हैं तो डूं के तो जिन पर से सिगा बाई करो एक पॉर आता है नोर्मल आप ओर शाय सीशी विए की डाला करो बुआ तड़ा दे तुआ था ये चुवा था ये चुवे की लाश है बच्चा हो गई अच्छा बलर हो गया ये कि काटा तो नहीं न इसने कुछ थी काटने के पहले ही चल दूए बुरा हुआ भाई आत्मा को शानिती मिले उसकी ये पीला पीला क्या हो रखा अब बैटरी में कार बना गया भाई खड़े खड़े कि काट इस एक गुप न्यूस है और तो पूरा निकला मतलब ओइल नहीं खा रही है वाइक इंजन ठीक आइस वाइक का जान बची है मतलब इंजन नहीं है करेंगे भाई टायर कगाम इसके आगेगा क्या लग रहा है वो पिस्टन में दिखका तो सकती है करेंगे पिस्टन दिखाते हैं कि अभी खोलते हैं और दिखाते हैं आपको पिस्टन क्या चीज़ होते हैं कि कि अज़िए कि अज़िए को भाई देखो यह होते है पैड जो मरने वाली से भी बुरी हालत है कि अज़िए पिस्टन क्या होता है यह जो दो है ना वाल सी दिख रही होगी यह पिस्टन होते हैं जो ब्रेक पर प्रेशर लगाते हैं कि अज़िए प्रोब्लम हो गई है यह जो पिन होते हैं यह वाली यह अर भार नहीं आरे जिसकी वज़ेसे ना अपना कैलीपर जाम चल रहा है तो इसकी मुवमेंट ना पूरी नहीं हो पा रही है जिसके वज़ेसे अपने डिस जाम हो रखे आगा वला टायर जाम हो रखा है यह जब तक निकलेगा नहीं तो होगा नहीं है यह भाई नहीं वाले डिस पैट इसमें लगेंगे अभी एक लगा रहे हैं दूसरी साइड कहीं है हाथ देख रहे हो महनत वाले है तो गाइज यह अपने ठीक कर लिए यह फ्री हो चुगा है इसको तोड़े मार मार के हमने ठीक कर लिए ठीक है बाकी बाइक के जितना भी मेकैनिकल काम था वो भी मैंने पूरा कर दिया है और जो भी अब इसका कॉस्मेटिक काम होगा वो मै करूंगा ठीक है जो भी इसका क्लीनिंग वर्क है और जो भी इसका पेंटिंग वर्क है वो मैं करूंगा अज टाइम भी काफी जादा हो गया तो बाकिन कल करेंगे तो कल मिलते हैं